नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारे आज के चैप्टर का टाइटल है the making of a scientist. तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। रिचर्ड एच ई ब्राइट आज दुनिया के लीडिंग साइंटिस्ट में से आते हैं। बायोकेमिस्ट्री और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में उनका कंट्रीब्यूशन अद्भुत है। उन्होंने बचपन से ही साइंस में इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर दिया था। 22 साल की उम्र में उन्होंने अपनी सेल थ्योरी कि सेल काम कैसे करते हैं उस थ्योरी को प्रेजेंट किया और साइंटिफिक वर्ल्ड को हिला कर रख दिया। ये बेसिकली वर्किंग ऑफ सेल्स के ऊपर बेस थी। इब्राइट और उसके कॉलेज रूममेट उन्होंने मिलकर इस थ्योरी के ऊपर काम किया। इसे general proceedings of the National Academy of Science में पब्लिश भी किया गया। ये उनके लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी और साइंस के फील्ड में अब तक की उनकी सारी अचीवमेंट्स में से एक थी। ये सब एकदम से नहीं हुआ, इसके पीछे एक बहुत लंबी जर्नी थी जो कि शुरू होती है बटरफ्लाई से। इब्राइट अपने पेरेंट्स के इकलौते चाइल्ड थे। वो नॉर्थ ऑफ रीडिंग पेंसिल्वेनिया में रहते थे। वहाँ पे इब्राइट के लिए ज़्यादा कुछ करने को नहीं था और ना ही उनके कंपेनियंस थे। इसके अलावा वो स्पोर्ट्स में भी अच्छे नहीं थे और उनकी सिर्फ एक ही हॉबी थी और वो था चीज़ों को कलेक्ट करना। इब्राइट बटरफ्लाइज को देखकर बहुत अट्रैक्ट होते थे। उन्होंने बटरफ्लाइज को कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया और ये जब उन्होंने स्टार्ट किया उस टाइम पे वो किंडरगार्टन में थे। उन्होंने इसके साथ साथ रॉक्स, फॉसिल्स और कॉइन्स को भी कलेक्ट करना स्टार्ट किया। इसके अलावा वो एक स्टार गेजर और एक ईगर एस्ट्रोनॉमर भी बन गए, यानी वो अक्सर रातों को तारों को देखा करते थे और उनकी पोजीशंस को नोट किया करते थे। इब्राइट की मदर को उनकी इस क्यूरियोसिटी के बारे में जब पता चला तब उन्होंने इब्राइट को एनकरेज करना चालू किया। वो उन्हें ट्रिप्स पर ले जाती थी। वो उनके लिए टेलीस्कोप्स, माइक्रोस्कोप्स, कैमरास और इसके अलावा कई सारे ऐसे साइंटिफिक इक्विपमेंट्स भी लाकर देती थी जिससे वो अपनी हॉबीज़ को फॉलो कर सकें। क्योंकि इब्राइट का कोई कंपेनियन नहीं था, इसीलिए उनकी मदर ने मदर के साथ साथ उनके फ्रेंड का भी रोल निभाया। जब से उन्होंने स्कूल स्टार्ट किया उन्होंने हर चीज़ में इब्राइट को मदद करी। वो उनके लिए फ्रेंड्स को घर पर भी लेकर आती थी। क्योंकि इब्राइट के फादर उसके बचपन में ही जा चुके थे, इसीलिए उनकी डेथ के बाद उनकी मदर हमेशा के लिए उसके साथ एक कंपेनियन के तौर पर रही। अगर इब्राइट के पास कुछ करने को नहीं होता तो उसकी मदर कुछ ना कुछ उसके लिए टास्क ढूंढ ही लेती थी और वो सारे टास्क लर्निंग टास्क होते थे ताकि इब्राइट को कुछ ना कुछ सीखने को मिलता रहे। इब्राइट के अंदर सीखने की भूख भी थी और क्षमता भी। वो स्कूल में भी अच्छे ग्रेड्स हासिल करते थे। सेकेंड ग्रेड में जब वो थे तब उन्होंने बटरफ्लाइज की 25 स्पीशीज़ को कलेक्ट किया था।
उस टाइम पे वो स्पीशीज़ उनको उनके घर के आसपास ही मिली थी। एक दिन उनकी माँ ने उनको एक चिल्ड्रंस बुक लाकर दी और उस बुक ने इब्राइट के लिए साइंस के दरवाजे खोल दिए। इस बुक का नाम था the travels of monarch X. इस बुक के अंदर ये डिस्क्राइब किया गया था कि कैसे मोनार्क बटरफ्लाइज सेंट्रल अमेरिका की तरफ माइग्रेट कर रही हैं। इस बुक ने इब्राइट का ध्यान अपनी तरफ खींचा। बुक के एंड में बुक को पढ़ने वाले रीडर्स के लिए एक इनविटेशन भी था कि अगर वो चाहें तो वो बटरफ्लाई माइग्रेशंस की स्टडी में हेल्प कर सकते हैं। रीडर्स को सिर्फ इसमें इतना करना था, अगर किसी को टैग लगी हुई बटरफ्लाई मिले तो वो उसे डॉक्टर उर्कुहार्ट को भेज दे, जो कि टोरंटो यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे और बटरफ्लाइज की माइग्रेशंस के ऊपर रिसर्च भी कर रहे थे। इब्राइट ने इस प्रोजेक्ट में दिलचस्पी दिखाई और उसने मोनार्क बटरफ्लाइज को टैग करना स्टार्ट कर दिया। बटरफ्लाई कलेक्टिंग सीजन समर्स के अंदर लास्ट में सिर्फ छः वीक्स तक चलता था और इब्राइट को ये बात समझ में आ गई कि अगर वो बटरफ्लाइज को एक एक करके कैच करेगा तो शायद वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो उसने बटरफ्लाइज को अपनी बेसमेंट में ही रेस करना चालू किया, यानी उसने एक फीमेल मोनार्क को कैच कर लिया और उसके एग्स को बड़ा करना चालू किया। तो उसने बटरफ्लाइज को अपनी बेसमेंट में ही रेस करना चालू किया, यानी उसने एक फीमेल मोनार्क को कैच कर लिया और उसके एग्स ले लिए और उन एग्स को रेस करवाना चालू किया। पहले उस एग से कैटरपिलर आया, फिर कैटरपिलर से प्यूपा और उसके बाद एडल्ट बटरफ्लाई। और जब बटरफ्लाइज पूरे तरीके से उड़ने के लिए तैयार हो जाती थी, वो उनके ऊपर टैग लगा देता था और उन्हें जाने देता था। हालांकि जल्दी ही इब्राइट को इस प्रोजेक्ट के अंदर इंटरेस्ट ख़त्म होने लगा। रीज़न ये था कि जो बटरफ्लाइज के ऊपर वो टैग लगाकर भेज रहा था, दूसरी साइड से उसको कोई फीडबैक नहीं मिल रहा था और वो थोड़ा सा इसलिए भी डिसअपॉइंटेड था क्योंकि दो बटरफ्लाइज सिर्फ रिकैप्चर्ड की गई थी। इसके अलावा जितनी बटरफ्लाइज उसने रेस करी थी उनको रिकैप्चर नहीं किया गया था और वो दो बटरफ्लाइज भी उसके घर से 75 मील्स के अंदर ही मिल गई। उस टाइम तक इब्राइट जो है वो सेवन्थ ग्रेड में पहुंच चुका था और अब वो दूसरे साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स के साथ बिजी हो गया। अब इब्राइट ने साइंस काउंटी फेयर में एडमिशन लिया। पार्टिसिपेशन के तौर पर उसने वहाँ पे अपनी स्लाइड्स दिखाई जो कि फ्रॉक्स के टिश्यू की थी। हालांकि उस साइंस काउंटी फेयर में उसे कोई प्राइज़ नहीं मिला और उसे ये बात समझ में आ गई कि अगर उसे कोई प्राइज़ जीतना है तो उसे रियल एक्सपेरिमेंट्स करके दिखाने पड़ेंगे। तो अब उसने अपने फेवरेट फील्ड में रिसर्च करने के लिए डिसाइड किया जो कि इंसेक्ट्स के ऊपर था। इस प्रोजेक्ट के ऊपर वो ऑलरेडी पहले से भी काम कर रहा था। इब्राइट ने डॉक्टर उर्कुहार्ट को अपने आइडियाज़ के बारे में बताया। रिप्लाई में डॉक्टर उर्कुहार्ट ने इब्राइट को उसके एक्सपेरिमेंट्स के लिए कुछ सजेशंस दिए। इन एक्सपेरिमेंट्स ने इब्राइट को थ्रू आउट हाई स्कूल तक बिजी रखा।
इस बीच वो कई सारे काउंटी और इंटरनेशनल साइंस फेयर्स के प्राइजेस जीता। अपने एट्थ ग्रेड के प्रोजेक्ट के लिए इब्राइट ने उस डिसीज़ के बारे में दिखाने की कोशिश करी जिस वायरल डिसीज़ की वजह से सारी मोनार्क कैटरपिलर्स एकाएक मरती जा रही थी। उसने ये सोचा कि ये डिसीज़ जो है कोई ना कोई बीटल कैरी करके लेकर आता है। उसने कैटरपिलर्स को बीटल्स की प्रेजेंस में पैदा करना चालू किया, लेकिन उसको कोई रियल रिजल्ट्स नहीं मिले। हालांकि उसने ये एक्सपेरिमेंट साइंस फेयर में शो किया और वो जीत गया। अगले साल उसका science fair project viceroy butterflies के ऊपर था। उसने अपनी थ्योरी दी कि वायसराय बटरफ्लाइज मोनार्क बटरफ्लाइज को कॉपी करने की कोशिश करती हैं, क्योंकि बर्ड्स को मोनार्क बटरफ्लाई टेस्टी नहीं लगती और वो वायसराय बटरफ्लाइज को ही खाती हैं। तो बर्ड से बचने के लिए वायसराय बटरफ्लाइज मोनार्क बटरफ्लाइज को कॉपी करने की कोशिश करती हैं ताकि वो बर्ड से बच जाएं। इब्राइट का ये प्रोजेक्ट जूलॉजी डिवीज़न में फर्स्ट पोजीशन और काउंटी साइंस फेयर में थर्ड पोजीशन लेकर आया। अपने हाई स्कूल के सेकेंड ईयर में इब्राइट ने अपनी रिसर्च को और आगे बढ़ाया और एक अननोन इंसेक्ट हार्मोन के बारे में डिस्कवरी करने की कोशिश करी। इनडायरेक्टली ये रिसर्च उन्हें आगे चलकर लाइफ ऑफ सेल्स की नई थ्योरी के बारे में ले गई। इसके मुताबिक वो एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन का आंसर जानना चाहते थे कि मोनार्क प्यूपा के ऊपर 12 गोल्ड स्पॉट्स के क्या रीज़न है, उस प्यूपा के ऊपर 12 छोटे-छोटे गोल्ड स्पॉट्स क्यों होते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर जानने के लिए इब्राइट और दूसरे स्टूडेंट ने मिलकर एक डिवाइस तैयार किया, जिस डिवाइस से ये पता चल रहा था कि वो स्पॉट्स जो हैं वो एक हार्मोन की वजह से प्रोड्यूस होते हैं और ये हार्मोन बटरफ्लाई की फुल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी होता है। इस प्रोजेक्ट की वजह से इब्राइट को काउंटी फेयर में फर्स्ट प्राइज़ मिला और इंटरनेशनल साइंस और इंजीनियरिंग फेयर में उनको एंट्री मिल गई। यहाँ पे उन्होंने जूलॉजी के अंदर थर्ड प्लेस हासिल किया। इसके अलावा अब उन्हें Walter Reed Army Institute of Research के अंदर भी काम करने का मौका मिल गया। इब्राइट ने मोनार्क प्यूपा के ऊपर अपने एक्सपेरिमेंट्स को कंटिन्यू रखा और उसको और एडवांस लेवल पर ले गए। आगे चल के उन्हें उनके प्रोजेक्ट के लिए इंटरनेशनल साइंस फेयर में फर्स्ट प्लेस मिला। अपने सीनियर ईयर के अंदर उन्होंने मोनार्क बटरफ्लाई के विंग से सेल्स को ग्रू करना चालू किया। अपने इस एक्सपेरिमेंट से वो ये शो करना चाहते थे कि बटरफ्लाई के डेवलपमेंट की स्टेज में जब सेल स्टार्टिंग से डिवाइड होना चालू होते हैं और डेवलप होना चालू होते हैं तो वो तभी हो पाते हैं जब उन्हें उन 12 टाइनी गोल्ड स्पॉट से वो अननोन हार्मोन मिलता है। अगर वो हार्मोन उन्हें ना मिले तो प्यूपा नॉर्मल बटरफ्लाई में कन्वर्ट नहीं हो सकता।
इस प्रोजेक्ट ने इंटरनेशनल साइंस फेयर के जूलॉजी डिवीज़न के फर्स्ट प्लेस को जीता। उन्होंने आर्मी लेबॉर्ट्री और US department of agricultural laboratory के लिए भी काम किया। अपने समर्स के अंदर इब्राइट वापस से डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चरल लैब के लिए काम करने वापस आ गए और वहाँ पे उन्होंने हार्मोन थ्योरी के ऊपर काम करना चालू किया। फाइनली वो उस हार्मोन के केमिकल स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करने में सक्सेसफुल हो गए और एक या फिर डेढ़ साल के बाद एक दिन इब्राइट ने उस केमिकल स्ट्रक्चर के सेल्स की एक्सरेज फ़ोटोज़ देखी और वहाँ से उनको सेल लाइफ की न्यू थ्योरी के बारे में आइडियाज़ आने लगे। उन फ़ोटोज़ की वजह से उनको बायोलॉजी के एक बहुत बड़े पज़ल का आंसर मिल गया कि सेल कैसे डीएनए के ब्लूप्रिंट को रीड करता है। दोस्तों, डीएनए के बारे में तो आप जानते ही हैं, डीएनए हमारे न्यूक्लियस के अंदर होता है जो हमारी हेरिडिटी को कंट्रोल करता है। डीएनए लाइफ का ब्लूप्रिंट है। इब्राइट और उनके college roommate James R Wong ने उस केमिकल स्ट्रक्चर की पिक्चर्स बनाई और उसके प्लास्टिक मॉडल्स को तैयार किया। किसी को भी जानकर ये हैरानी नहीं हुई जब Richard Ebright Harvard University से हाईएस्ट ऑनर्स में ग्रेजुएट होकर वहाँ से निकले। इसके अलावा वो हार्वर्ड मेडिकल स्कूल में एक रिसर्च स्टूडेंट के तौर पे भी ग्रेजुएट हुए और वहाँ पे उन्होंने अपनी इस थ्योरी को टेस्ट करना चालू किया, उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स करने चालू करे। अगर ये थ्योरी करेक्ट हो जाती है तो लाइफ प्रोसेस को समझने के लिए एक बहुत बड़ा स्टेप हम ले सकते हैं और कैंसर जैसी भयानक बीमारी और इसके अलावा कई ऐसी बीमारियों के सॉल्यूशंस के बारे में भी हमें आइडियाज़ मिल सकते हैं। इब्राइट के कुछ और इंटरेस्ट भी हैं। वो एक चैम्पियन डिबेटर हैं और साथ-साथ एक पब्लिक स्पीकर भी हैं। इसके अलावा वो एक एक्सपर्ट फोटोग्राफर भी हैं। इब्राइट के social studies teacher Richard Weir उनको बहुत प्रेस करते हैं। इब्राइट बताते हैं कि उनके माइंड में नए नए आइडियाज़ आने का श्रेय उनके टीचर को ही जाता है। रिचर्ड ए वेरियर इब्राइट के इंटरेस्ट के बारे में भी बताते हैं। वो कहते हैं कि इब्राइट हर बार इसीलिए जीतते हैं क्योंकि वो हमेशा अपना बेस्ट देना चाहते हैं। वो कहते हैं कि इब्राइट बहुत ही कॉम्पिटिटिव नेचर के हैं, लेकिन वो बैड सेंस में कॉम्पिटिटिव नेचर के नहीं हैं। वो अपने आप को बेस्ट प्रूफ करना चाहते हैं। और लास्ट में राइटर ये बताता है कि इब्राइट के अंदर कुछ ऐसी खासियत भी है जो एक साइंटिस्ट होने के लिए नेसेसरी हैं। वो बताते हैं कि इब्राइट का दिमाग बहुत तेज़ी से काम करता है। इसके अलावा उनके अंदर क्यूरोसिटी भी बहुत ज़्यादा है और साथ ही में जो हर साइंटिस्ट में होती है वो होती है विल पावर. उनकी विल पावर अद्भुत है। वो सही रीज़न्स के लिए अपनी विल पावर का यूज़ करते हैं और हर बार कुछ ना कुछ नया इस साइंटिफिक वर्ल्ड के लिए लेकर आते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan। Okay, thank you.